नमस्कार दर्शकों, INBCN NEWS के आज के भविष्य दर्पण कार्यक्रम में फिर एक बार आप सभी का स्वागत है। तो जिस तरह हर बार की तरह अभी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है ज्योतिषाचार्य, वास्तु विशेषज्ञ और अंक शास्त्र विशेषज्ञ, nagpur के जाने माने टेरो कार्ड मास्टर ज्योतिषाचार्य श्रद्धानंद मोहन महाराज जी। तो जिस तरह अभी चल रहा है मंगल शनि मंगल योग, अब इसका लोगों के जीवन पर क्या असर होगा और इस पर किस तरह की एहतियात बरतनी चाहिए और इसका पूरा 12 राशियों पे किस तरह का असर पड़ेगा, इन सभी बातों को जानेंगे आज के इस कार्यक्रम में। तो इन सभी बातों के जवाब और हर सवाल का जवाब जानने के लिए सीधे रुख करते हैं महाराज जी का। महाराज जी, इस राशि के बारे में क्या बताएँगे और किस तरह, अ, इसका 12 राशियों पर क्या असर देखने को हमें मिलेगा और इसकी किन-किन सावधानी बरतनी चाहिए, उस बारे में क्या बताना चाहेंगे?
नमस्कार, सारे INBCN के दर्शकों को हमारा प्रेम पूर्वक नमस्कार है। देखिए, जैसा हमारा भविष्य दर्पण कार्यक्रम चलता है, आज हम एक अनोखा विषय लेकर, वो बहुत महत्वपूर्ण विषय लेकर आए, जो आकाशगंगा में 12 राशि वालों, 12 राशि के लिए भी आज के दिन यानी शनि मंगल योग चालू है। अभी ये शनि मंगल योग या अभी एक पाँच, दस, दस पंद्रह दिन से थोड़ा सा उसका कम था असर, अभी यहाँ से बहुत जोर पकड़ने वाला है। यहाँ से लेकर एक महीने तक का इसका असर बहुत जोर लेने वाला है धरती पे। हर चीज में, यानी आपको शनि मंगल योग के चलते दुर्घटनाएँ दिखने को मिलेगा, पानी में, आ, हवाई के, आ, हमने प्लेन जो रहते हैं उसके दुर्घटनाएँ, पानी में और भू में, भूमि चलने वाले गाड़ियों पे उसका दुर्घटना पृथ्वी पर देखने को मिलेगा। तेल से युद्ध और अपना लोगों में एक कोलाहल होना, कंफ्यूजन्स होना, परेशानी होना, नए बीमारियों का एक नया बीमारी शुरू होना, ऐसा सारे शनि मंगल योग के चलते मिलता है देखने को। और ये शनि मंगल योग इसीलिए ज्यादा बुरा माना जाता है। देखो, शनि एक तामसिक एक ग्रह है, मंगल तामसिक और राजसिक ग्रह है। और जब शनि मंगल का योग होता है, जब भी हमारे आकाशगंगा में, तभी विस्फोट होता है, आ, अचानक बड़े बुरे घटनाएँ घटती हैं, अचानक लोगों को मार लगना, चोट लगना, एक्सीडेंट्स होना, एक्सप्लोजन्स होना, वॉल्केनो इरप्ट होना, हर, हर देशों में, एक एक देशों में एक भिन्नता आना या फिर टेररिज्म अटैक्स होने का योग बनता है एक विश्व पटल पे। लेकिन ये 12 राशि वालों के लिए शनि मंगल योग किस प्रकार से असर करने वाला है, और इन 12 राशि वाले लोगों ने अगर शनि मंगल योग से जो दुष्परिणाम होने वाले हैं, इससे बचने के लिए हम लोगों ने क्या करना है, कैसे हम प्रभु का आराधना करें, क्या-क्या दान धर्म करें, अगर इसमें जानते हैं, थोड़ा सा इसको हम पालन करते हैं, तो हमारा जीवन में आने वाला कष्ट, जैसे आपको समझो 100 रुपया चुकाना, ये अगर उपाय करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, कुछ करते हैं, तो 100 रुपए के बदले आप 10 रुपए में मुक्त हो जाएंगे। दस रुपए का कष्ट होएगा, नब्बे रुपए आपके कष्ट निकल जाएंगे। तो ये जानते हैं दर्शकों आज शनि मंगल योग के महत्वपूर्ण योग के बारे में और इसका अलग-अलग राशियों के लिए फलाफल यानी शुभ अशुभ फल क्या है ये जानते हैं। सबसे पहले हमेशा की तरह मेष राशि है। देखिए मेष राशि में कैसा है, राशि के अंदर ही गुरु चल रहा है, राहु चल रहा है, लेकिन इस राशि का स्वामी मंगल है। मंगल सिंह राशि में शुक्र के साथ बैठा है, जिसके ऊपर गुरु की दृष्टि है, जिसके ऊपर राहु की सौम्य दृष्टि है, और अपना समसप्तक योग शनि और मंगल का आमने सामने योग होने से मेष राशि वालों के लिए कैसा होता है, उनके कामकाज के अंदर बढ़ोतरी मिलना, कामकाज के अंदर खास करके पार्टनरशिप्स में थोड़े से कंफ्यूजन होना, मेष राशि के पार्टनर्स के लिए, बॉसेस के लिए परेशानी होना, और मेष राशि जिनका मेष राशि उनके बच्चों को, संतान को लेके थोड़ा परेशानी, कष्ट होने का योग बनता है। और मेष राशि जिनका भी उनके पत्नियों के लिए या मेष राशि की पत्नियां उनके पतियों के लिए परेशानी का योग बनता है। तो इसके लिए क्या करना है मेष राशि वालों ने? देखो सबसे पहले मेष राशि वालों ने अपने संतान को ध्यान से गाड़ी चलाना, संतान के स्वास्थ्य को ध्यान देना है, अपने स्वास्थ्य को ध्यान देना है। समझो, समझो जिनको मेष राशि वालों को उनको ऑलरेडी पेट का प्रॉब्लम चल रहा है या किडनी संबंधित प्रॉब्लम चल रहा है, लीवर संबंधित प्रॉब्लम चल रहा है, ये सारे प्रॉब्लम थोड़े से एग्रीवेट यानी बुरे हो सकते हैं, बिगड़ सकते हैं, इस पर कृपया ध्यान देना। करना क्या है, देखो हनुमान चालीसा का पाठ करना है और मंगल भगवान के स्तोत्र का पाठ करना है, शनि भगवान के मंत्र का पाठ करना। कुछ नहीं आता है वो मंगल का भगवान का मंत्र सीधा हाँ, सादा मंत्र है, ओम हिरण्यगर्भ संभूताम विद्युत कांति समप्रभु कुमारम शक्तिहस्तम तम मंगलम प्रणमाम्यहम, इस मंत्र का जाप करें। और शनि भगवान को तो आपको तो जग प्रसिद्ध मंदिर है, मंत्र, मंत्र है, ओम नीलन साभासम रवि पुत्रो यमग्रम छामार संभूताम तन नमामि शनिश्चरम, इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। तो कुछ नहीं आता, बहुत ज्यादा बोलना नहीं होता, तो हनुमान चालीसा पाठ करें। और मंगलाय नमः, ओम शम शनिश्चरा नमः, इस मंत्र का भी अगर सारे राशि वाले पाठ करते तो अच्छा। मेष राशि वाले के खास करके इस शनि मंगल योग में अगर ये पूजा पाठ करते हैं और हनुमान जी के मंदिर में पाव किलो उड़द दाल, पाव किलो गुड़ अगर देते हैं मंगलवार शनिवार को, तो इससे उनको बहुत अच्छा लाभ होगा, व्यापार वृद्धि होने का योग है। और पार्टनरशिप से शेयर मार्केट में ये जो लोग पेट्रोलियम का काम कर रहे हैं, जो लोग कंप्यूटर्स का काम कर रहे हैं, जो लोग सर्जिकल्स का, केमिकल्स का काम करते हैं, और जो लोग पेट्रोलियम संबंधित, एनर्जी संबंधित कोयले, उनके लिए थोड़ा उनको लाभ होने का योग दिख रहा है, बशर्ते थोड़ा सा वाहन सोच, सोच समझ के उन्होंने चलाना चाहिए और अपने संतान के पक्ष में थोड़ा सा उन्होंने सावधानी बरतना है। अगला है अपना वृषभ राशि। देखिए वृषभ राशि वालों के लिए एक तो बारहवां गुरु है, बारहवां राहु है, उससे प-, पहले से परेशान है वो, उसके साथ भी शनि मंगल योग है। शनि मंगल योग के चलते क्या होता है, वृषभ राशि वालों के लिए भूमि मकान संबंधित थोड़ा एक कष्ट बनता है, परेशानी बनता, कामकाज के अंदर टेंशन बढ़ता है। और वृषभ राशि वाले जिनमें उनके माता को प्रॉब्लम, उनके माता के स्वास्थ्य पे बहुत ध्यान देना है। माता को अगर समझो बीपी है, शुगर है, किडनी का प्रॉब्लम है, तो उस पर बहुत ध्यान देना पड़ेगा। और वृषभ राशि वालों के लिए कैसा है, भूमि संबंधित कुछ काम कर रहे तो उसको थोड़ा रुक के आराम से काम करे तो अच्छा है। वाहन वगैरह अगर अभी नहीं खरीदते हो, बाद में खरीदते तो उनके लाभदायक रहेगा। और खरीदना भी है तो अच्छे पंडित जी को बराबर का दिन पंचांग वगैरह निकाल के खरीदेंगे तो अच्छा है। लेकिन वृषभ राशि वाले वाहन सोच समझ के चलाना जरूरी है। इनके लिए क्या करना है, इनके लिए भी एक पाव किलो, अ, मसूर, मसूर दाल, पाव किलो उड़द दाल, पाव किलो गुड़, अगर ये हनुमान जी के मंदिर में शनिवार मंगलवार को देते तो बहुत अच्छा है। अगला है अपना मिथुन राशि। देखिए, मिथुन राशि वालों के लिए शनि मंगल योग का जो योग है, उनके लिए अड़ोस पड़ोस के लोगों से, लोगों के साथ मतभेद होना, छोटे भाइयों को प्रॉब्लम होना, लेकिन मिथुन राशि वालों को ये बहुत अच्छा है कि उनको नया नेतृत्व मिलने का, नया कुछ उनको, अ, स-, अ, संभालने को एक जिम्मेदारी मिलना या लीडर बनना या नेतृत्व करने का योग बनता है। और मिथुन राशि वाले कुछ लेखन का काम करते हैं तो मीडिया का काम करते हैं तो उस पर उनको बहुत यश कीर्ति मिलने का योग बनता है। उनका जो विल पावर है और उनका जो आत्मशक्ति है बहुत बड़ा चढ़ा रहेगा। लेकिन अपने ज्यादा दोष में, जोश में आके अपना काम नहीं बिगाड़ ले मिथुन राशि वाले, थोड़ा ध्यान रखना है। दिमाग पे शांति बना के रखे, मन में थोड़ा सा शांति बना के रखे तो उनको अच्छा रहेगा। मिथुन राशि वालों को उन्होंने क्या करना चाहिए, मिथुन राशि वाले रविवार के दिन सवा किलो गेहूं और गुड़ देना चाहिए और शनिवार के दिन पाव किलो गुड़, पाव किलो मसूर दाल, पाव किलो उड़द, अगर इतना शनिवार के दिन मिथुन राशि वाले देते हैं तो उनके कामकाज के अंदर और उन्नति होएगा और उनके भाग्योदय में उन्नति होने का योग बनता है। लेकिन मिथुन राशि वाले अपने पिता से मतभेद होने नहीं देना है, अपने पिता के स्वास्थ्य पे पूरा ध्यान देना मिथुन राशि वालों के लिए। अगला है अपना कर्क राशि। देखिए, कर्क राशि से एक बात बोलना चाहूंगा, अभी ये महीने से अपना कर्क संक्रांति चालू हुआ है और अपना दक्षिणायन भी चालू हुआ है, तो इसके चलते कर्क राशि वालों का मान सम्मान, विल पावर बढ़ा रहेगा, उनको नया तेजस्विता, अच्छे एक विल पावर का अनुभव होगा। लेकिन उनके वाणी से संबंधित उन्होंने बहुत ध्यान देना चाहिए। आपसी परिवार के अंदर रिश्ते बिगड़ने नहीं देना चाहिए। जितना बोलना है उतना ही बोलना, ज्यादा बोलने से भी उनको परेशानी होना, उनका नाम खराब होने का योग बनता है। कर्क राशि वालों के ऊपर कामकाज में दबाव बढ़ना, क्योंकि उनको ढैया चल रहा है, उसके ऊपर शनि मंगल योग है, उसके अंदर काम कामकाज पर दबाव बढ़ना, जो उन, उनका काम नहीं वो काम भी कराना लोगों ने, उनके ऊपर झूठे अपवाद लगना और गाड़ी संबंधित थोड़ा कष्ट होना और उनका पैसे जो आना है वो अटक जाएगा, टाइम पे नहीं मिलेगा, तो वो एडजस्टमेंट थोड़ा बना के चले तो अच्छा है। जिनको पेट संबंधी प्रॉब्लम है, जिनको अंतरियों का प्रॉब्लम है, उनको ज़्यादा सा प्रॉब्लम होने का योग बनता है कर्क राशि वालों के लिए। तो कर्क राशि वालों ने क्या करना, सवा किलो चावल, मसूर दाल और गुड़, यानी सवा किलो चावल, पाव किलो मसूर दाल, पाव किलो गुड़ सोमवार के दिन भगवान शंकर के मंदिर में देना है। शनिवार के दिन पाव किलो मसूर दाल, पाव किलो उड़द दाल और पाव किलो गुड़ शनिदेव शनिदेव के मंदिर में या हनुमान जी के मंदिर में शनिवार को देने से उनको इस पीड़ा से बहुत बहुत हद तक का उनको राहत मिलेगा, परेशानी कम होगा। लेकिन कुल मिला के कर्क राशि वालों के लिए गाड़ी, करंट और आग से थोड़ा सा दूरी बना के आराम से थोड़ा उसको काम करे तो अच्छा है। अगला है सिंह राशि। देखिए सिंह राशि वालों के लिए क्या कहना, अभी उनके राशि में ही शनि मंगल योग चालू है, राशि में सूरज शुक्र बैठा है, लेकिन उस पर गुरु की दृष्टि रहने से उसका मात्रा थोड़ा कम रहेगा। लेकिन कैसा है, पति पत्नी में नोकझोंक होना, पार्टनरशिप में परेशानी होना, उनके सिंह राशि वालों के पिता के लिए थोड़ा परेशानी बनना या उनके पिता को थोड़ा सा मिसगाइड कोई कर सकता है आपके प्रति, ये सारे थोड़े योग बनते हैं। और सबसे बड़ी बात स्वास्थ्य पे, क्योंकि देखो सूरज का गोचर अभी कर्क राशि में हो रहा है, सिंह राशि वालों को बारहवां घर है, तो उनके लिए स्वास्थ्य को लेके एक महीना बहुत सावधानी बरतने सिंह राशि वालों ने, और उनको अपयश या फिर उनके ऊपर गलत इल्जाम लगने का भी योग बनता। तो उन्होंने, मैंने जो अभी बोला दान धर्म अगर करते हैं, ओम शम शनैश्चराय नमः, ओम मंगलाय नमः, इसका जाप करते हैं रोज सत्ताईस बार तो करते हैं तो उससे अवश्य लाभ मिलेगा। और आ, भूले बगैर शनि मंदिर जाना है या हनुमान मंदिर जाना है शनिवार को, और हो सके तो अपने पिता और माता के चरण छू के अगर निकलते तो उनको बहुत अच्छा रहेगा। अगला है अपना सिंह, सॉरी सिंह राशि। देखिए सिंह राशि वालों के लिए अभी बोला मैंने, कर्क राशि बोल दिया अभी, लेकिन सिंह राशि वालों के लिए बोला मैंने माता पिता के चरण छू के जाने वगैरह। अभी देखिए अगला है अपना कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए आ, ये मिला जुला इफेक्ट रहेगा इसका, क्योंकि कन्या राशि वालों के लिए कैसा है, उनके दुश्मनों पे जीत हासिल करना, कॉम्पिटिटर्स को हराना, कंपटीशन में जीतना, कोई प्रतिस्पर्धा है तो उसमें जीतने का योग बनता। लेकिन वाहन बहुत बहुत संभल के चलाना चाहिए, जिद न करे, झगड़ा न करे, दिमाग ठंडा रखें, छोटी छोटी बात को दिल पे लगाकर बुरा नहीं माने कर कर सिंह रा, कन्या राशि वाले। और कन्या राशि वालों को कैसा, मंगल और सूरज बारहवें में है, उस पर शनि की दृष्टि थी, अनाप शनाप चीजों पे खर्चे होंगे, अनाप शनाप चीजें लेके आएंगे तो उस पर थोड़ा ध्यान देना। तो शनि मंगल योग क्या करेगा, आपको दस रुपए के बदले हजार रुपये खर्चा कराएगा। तो इन चीजों पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए। और सबसे बड़ी बात, दिमाग शांत रखने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ करें। बुधवार के दिन भगवान राम के मंदिर जाके पाव किलो हरा मूंग गुड़ दान दें, और मंगलवार के दिन हो सके तो मसूर दाल और गुड़ पाव पाव किलो अगर हनुमान जी के मंदिर में दान देते तो इसको इनको बहुत अच्छा रहेगा। और, और क्या है, देखो इनको अष्टम गुरु भी है, अष्टम राहु भी है, तो इसमें कैसा झूठे अपवाद लगना, बदनामी करना, लोग इनकी बदनामी भी करेंगे तो इसको बुरा नहीं माने। एक टाइम आने के बाद ये लोग चुप हो जाएंगे, लेकिन आप अपने सच्चाई के रस-, नेकी के रास्ते पे चलते हैं ना, परमात्मा का जरूर साथ देगा।
अगला है अपना तुला राशि। देखिए, तुला राशि वालों के लिए ये जो शनि मंगल योग है मिला जुला असर रहेगा। तुला राशि वालों के लिए लॉटरी संबंधित फायदा होना, जो लोग शेयर मार्केट का काम करते हैं उनको फायदा रहेगा, और जो लोग कोल संबंधित, पेट्रोल संबंधित काम करते हैं उनको बहुत फायदा रहेगा। विद्यार्थियों के लिए भी अच्छा रहेगा, जो केमिकल संबंधित, डॉक्टर संबंधित परीक्षा देते हैं या पढ़ाई करते हैं, वो तुला राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। बशर्ते तुला राशि वाले क्या करना चाहिए, थोड़ा अपने पति या उनके पति का तबियत का ध्यान रखना चाहिए। बच्चों को लेके टेंशन हो सकता है या बच्चों के वजह से टेंशन आ सकता है उनको, तो कृपया अपने बच्चों को कहीं दूर दराज, बहुत ज़्यादा पानी जहाँ पे गिरता है, जहाँ पे पानी ज़्यादा बहता है, वहाँ बच्चों को मत भेजिए। और बच्चों को खास करके समझाया, सेल्फी निकालने के बहाने, फोटो निकालने के बहाने अपने आप को जोखिम में नहीं डाले कर, कर तुला राशि के बच्चे, नहीं तो उनको अवश्य प्रॉब्लम आएगा, तो ध्यान रखना चाहिए। और विद्यार्थी लोगों ने सोच समझ के स्कूल ट्रिप, कॉलेज ट्रिप पे जाते हैं, सोच समझ के जाना चाहिए। अगला है अपना वृश्चिक राशि। देखिए, वृश्चिक राशि वालों के लिए एक तो ढैया चल रहा है शनि का, और उसके ऊपर गुरु और राहु का गोचर भी ठीक नहीं है, उसके ऊपर शनि मंगल योग है, तो उनके कामकाज में अड़चन आएगा, कामकाज बनते बनते बिगड़ेंगे, और उनको कोई भी नाम खराब करना या उनके ऊपर कोई गलत टीका टिप्पणी करने का योग बनता, तो खास करके ऐसे कोई प्रसंग न में जाए नहीं या प्रसंग को पैदा होने को न दे जिसके उनपर बदनामी हो, सोच समझ के व्यवहार करें। और खास करके अपने पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रख के, माता को अगर बीपी है, माता को अगर समझो लीवर किडनी का प्रॉब्लम है, तो वही तुला राशि, वो वो वृश्चिक राशि वाले लोग बहुत ध्यान देना चाहिए। और वृश्चिक राशि वालों को भी अगर पेट संबंधी प्रॉब्लम है, सर दर्द संबंधी प्रॉब्लम है और हार्ट संबंधी प्रॉब्लम है, तो ये लोग वृश्चिक राशि बहुत केयर लेना पड़ेगा। ये अपना वृश्चिक राशियों के लिए ये एक महीना थोड़ा सा परेशानी वाला है। अगला है अपना धनु राशि। देखिए, धनु राशि वालों के लिए मूड ज़रा अच्छा नहीं रहेगा, बुझा बुझा रहेगा, काम जो सोचते हैं वो काम नहीं हो पाएगा। जो उनका जो नेतृत्व करने का स्वभाव अच्छा है, लेकिन उस नेतृत्व के अंदर अगर उन्होंने गलत कदम उठा लिया, दस लोग को उससे प्रॉब्लम हो सकता है या इनका बदनामी हो सकता है। और खास करके धनुराशि वालों के लिए एक बताना चाहूंगा, अपने पिता के तबियत पे, अपने तबियत पे ध्यान देना है, और उससे भी जरूरी है अपने बच्चों के ऊपर कुछ ना कुछ संकट आ सकता है, इस पे ध्यान देना। इसके लिए क्या करना है, बच्चों के हाथ से पाव किलो चना दाल, पाव किलो गुड़ उनके बच्चों के हाथ से दान कराना है, या उनके बच्चों को आप खरीद के दे दो, बच्चों को बोलो जाके मंदिर में, कोई गुरु के मंदिर में देकर आए। और हो सके तो ये धनुराशि वाले क्या करना चाहिए, हो सके तो मंगलवार के दिन कोई भी हनुमान जी के मंदिर जाकर आकर नमस्कार करके उधर बैठ के हनुमान चालीसा पढ़कर आएंगे तो धनु राशि वालों के लिए अच्छा है, क्योंकि ये शनि मंगल योग आप देख रहे हैं जैसे रास्ते में अपघात हो रहे हैं, गाड़ियों के अपघात हो रहे हैं, ट्रेनों के हो रहे हैं, इसीलिए हो रहा है। और ये और तीस दिन रहने वाला है, तो इसको थोड़ा सा सावधानी बरत। देखो, डरना या डराना हमारा मकसद नहीं है, हमारा मकसद है कि आप लोग केयरफुल रहना, जैसे प्रिकॉशंस बेटर देन क्योर बोलते हैं इंग्लिश में, तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रख के चलना है। तो ये था धनु राशि के लिए। अगला है अपना मकर राशि। देखिए, मकर राशि वालों के लिए साढ़े साती का अंतिम पड़ाव है, अष्टम में मंगल शुक्र का गोचर है, तो ऐसे लोगों को परेशानी थोड़ा सा पेट संबंधी होगा, पैसे से संबंधित परेशानी आएगा, जहां पे दस रुपया खर्चा करना है वहां पे सौ रुपया खर्चा होने का योग है, और परिवार के अंदर असमंजस अनबन बनने का योग है, तबियत संबंधी परेशानी होगा, खाने गलत खाने की वजह से मकर राशि वालों को परेशानी होने का पूरा योग बनता है, तो इस पर ध्यान देना है। और आपके कोई दिल के रिश्ते या दिल को चाहने वाले लोगों से आपको परेशानी हो सकता है मकर राशि वालों के लिए, इस पे ध्यान देना है। और मकर राशि वालों के लिए खास करके अभी फिलहाल के लिए उनको माइग्रेन संबंधित परेशानी होना, शरीर में पित्त बढ़ने का योग बनता है, तो उससे संबंधित खाना पीना न खाए, थोड़ा ध्यान दे। और कुल मिला के अगर मकर राशि वाले समझो उधर काली माता का मंदिर है, दुर्गा माता का मंदिर है, शुक्रवार को मंगलवार को दुर्गा माता काली माता के मंदिर जाके दर्शन करते हैं, बताशे और कपूर थोड़े माता के चरणों में चढ़ाते हैं, तो मकर राशि वालों के लिए सौभाग्य की प्राप्ति होगी और उनके बनते बनते काम जो बिगड़ रहे हैं साढ़े साती के चलते अच्छे बनेंगे। और साढ़े साती चल रहा है तो ये नियम है, रूल है कि रोज हनुमान चालीसा का पाठ करना है, रोज शनिदेव का जाप करना है। अगला है अपना कुंभ राशि। देखिए, कुंभ राशि वालों को भी साढ़े साती चल रहा है, बीच वाला चरण चल रहा है, हालांकि कुंभ राशि में शनि हैं, वक्री चल रहे हैं, तो इससे क्या होगा, उनका तबीयत उनको उतना साथ नहीं दे पाएगा, विल पावर उनको अच्छा नहीं रहेगा, थोड़ा डरा डरा सा मन रहेगा, उनको क्या करना क्या नहीं करना ये उनको थोड़ा सा थोड़ा सा मन में भय बना रहेगा। और कॉम्पिटिशन्स जो रहेंगे, इंटरव्यूज रहेंगे, उस पर उनका विल पावर जोर रहेगा, उसमें जीतेंगे। लेकिन ध्यान देना ये बात है कि उनके ओवर एक्टिव होने से, ओवर पॉजिटिव होने से चीजें बिगड़ सकते हैं, तो इस पे ध्यान देना है। और ये शनि मंगल योग के चलते कैसा, कुंभ राशि वाले अपने पति या पत्नी से झगड़ा बहुत होने का योग है, बिकॉज ऑफ थर्ड पर्सन, कोई दूसरा तीसरा कोई इंसान की वजह से परेशानी होने का योग बनता है, तो कंफ्यूजन होने न दे। पार्टनरशिप्स में भी ये पंगे ये झमेले होने के योग दिखते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कृपया अपना जो पार्टनरशिप है, जो उसको जो टर्म्स एंड कंडीशंस क्लियर बना के चलना अच्छी बात है। कुंभ राशि वाले क्या करना चाहिए, शनि मंदिर जाना चाहिए हर शनिवार को, मंगलवार के दिन हो सके तो पाव किलो गुड़, पाव किलो मसूर दाल, पाव किलो उड़द, अगर बताशे साथ में, अगर इतना पाव किलो मंगलवार के दिन अगर आप चढ़ा सकते हो हनुमान जी के मंदिर में, तो ये बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। जो अनिष्ट है वो अनिष्ट कम होगा।
आखिर है अपना मीन राशि। देखिए, मीन राशि वालों को भी साढ़े साती चल रहा है, हालाँकि उनका पहला चरण चालू है, लेकिन मीन राशि वालों के सब गुरुबल तो है, लेकिन गुरुबल कुंदित है ना, गुरुबल पूरा काम नहीं कर रहा है, कोई गुरु चंडालोक चालू है, राहु के साथ बैठा है, तो उनको जो भी मिलेगा कमियों के साथ मिलेगा, पूरा पूरा दृष्टिकोण साफ नहीं रहेगा, कैसे करना क्या करना ये उनको समझ में नहीं आएगा, और उनके बोले हुए वचन सही रहेंगे लेकिन लोगों को वो विरोधास्पद या अलग लग सकता है, तो सोच समझ के बोलना श्रेयस्कर रहेगा उनके लिए। और जिद ना करें, और जो काम उनको जमता नहीं है, जो काम उनको बहुत कठिन दिखाई देता है, उसको सोच समझ के सुलझा के करे तो अच्छा है, नहीं तो काम बिगड़ेगा, परेशानी में जाएँगे, दोस्तों के चलते हानि होना या दोस्तों को हानि होने का योग बनता है, ध्यान देना चाहिए मीन राशि वाले। और मीन राशि वालों को देखो आजकल कैसे खर्चे आना शनाप हो रहे हैं, खर्चों को न सर है न पैर है, थोड़ा सा सोच समझ के खर्चा करेंगे तो व्यवस्थित रहेगा। और मीन राशि वाले बिल्कुल भी गाड़ी सोच समझ के चलाना चाहिए, गाड़ी बिल्कुल तेज चलाना, बिना सोचे समझे चलाने से उनको दुर्घटना होने का योग बनता है। वैसे शनि मंगल योग में दुर्घटना होना बहुत आसान रहता है, क्योंकि शनि मंगल योग में दुर्घटनाएँ होते हैं दुनिया में। तो अगर हम राशि में भी अगर हम शनि शनि मंगल योग के चलते कुछ कोई योग बन रहा है, बुरे योग बन रहा है, तो हमको उसका ज्यादा हानि उठाना पड़ सकता है। तो कुल मिला के अपना मीन राशि वालों के लिए भी थोड़ा सा शनि मंगल योग के चलते थोड़ा परेशानी बरतना है, थोड़ा परेशानी दे परेशानी है तो सावधानी बरतना जरूरी है। इसमें कैसा थोड़ा बहुत दो तीन राशि है, जैसा अपना मेष राशि हो गया, आ, थोड़ा सा अपना धनु राशि हो गया और तुला राशि, इनके लिए थोड़ा सा फायदेमंद रहेगा। बाकी सब जो राशि है उनको परेशानी जाएगा, तो इन चीजों को थोड़ा ध्यान दें। और मीन राशि वाले क्या करें, हो सके तो क्या करें, मछलियों को आटा डाले गुरुवार के दिन, शनिवार के दिन हो सके तो गाय को आटा थोड़ा सा गुला करके उसके अंदर उड़द दाल भरकर थोड़ा सा गुड़ रख के खिलाएं, अच्छा रहेगा। और शनि मंदिर और हनुमान मंदिर में आ, मीठा बूंदी अगर मीन राशि वाले देते हैं, वो पीले रंग के बूंदी लाल रंग के बूंदी मिलाकर अगर देते हैं तो उनको यथेच्छ लाभ होगा। तो ये था दर्शकों अपना बारह राशि वालों के लिए अपना शनि मंगल योग के चलते क्या प्रभाव है, किस प्रकार से हमने सावधानी बरतनी है, क्या दान करना है। और देखिए गोल्डन रूल आपको बताता हूं शनि मंगल योग से बचने के लिए, आपको कुछ समझ ज्यादा समझता नहीं है, सिर्फ हनुमान जी के शरण में रहो, हनुमान जी के मंदिर मंगलवार शनिवार को जाके दर्शन करो, रोज हनुमान चालीसा पढ़ो, देखो आपको शनि मंगल योग से जो कष्ट आना है, परेशानी आना है, कम से कम परिणाम देगा।
शनि मंगल योग शुरू हो चुका है और आज के इस भविष्य दर्पण कार्यक्रम में हमने महाराज जी से जाना कि जो 12 राशि है उन हर एक राशियों पर इसका क्या असर देखने को मिलेगा और हर एक राशि को इसके चलते क्या सावधानी बरतनी चाहिए और इसके प्रकोप से बचने के लिए क्या कार्य करने चाहिए। तो यकीनन अगर आप इन कार्यों को करें जैसा कि महाराज ने हमें बताया तो इसके प्रकोप से आप बच सकते हैं और आपका जीवन उसी तरह चलता रहा रहेगा बिना किसी परेशानी से। तो आज के भविष्य दर्पण कार्यक्रम में बस इतना ही। एक बार फिर से श्रद्धानंद महाराज का बड़ा ही आभार मानते हैं कि उन्होंने हमने उन्होंने हमें आज पूरी 12 राशियों के बारे में इस के शनि मंगल योग के प्रकोप के बारे में बताया और सभी समस्याओं के निपटारे के बारे में भी बताया। तो बाकी खबरों के लिए देखते रहिए INBCN NEWS. फिर एक बार मिलेंगे भविष्य दर्पण इस कार्यक्रम में। नमस्कार।
जय हनुमान जी।